वेल, आज मैं आप सभी के लिए प्रूफ लेकर आ चुका हूं, जो कि हमने एक लास्ट वीडियो अपलोड किया था credit card की मनी को बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करने का। तो उसमें मैंने आपको बोला था कि यदि आपके पास में S B I cashback credit card है तो इसके थ्रू स्पेंड करने पर आपको पांच परसेंट का कैशबैक भी मिलेगा, विद फ्री ऑफ कॉस्ट में आपका credit card का लिमिट भी बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। तो बहुत सारे यूजर्स का उसमें कमेंट आ रहा था कि वॉलेट में लोड मनी हो रहा है, कैशबैक कैसे मिलेगा वगैरह वगैरह, बहुत सारे कमेंट आप लोगों ने किए। तो जो लोगों ने उस वीडियो को देखकर ट्रांजेक्शन किया है ना, तो पहला प्रूफ तो उनके पास में ही होगा। तो आप सभी अपना अकाउंट चेक कीजिए एस बी आई का, वहां पर आपको प्रूफ मिल चुका होगा, यानी कैशबैक जो है आपके स्टेटमेंट में ऐड हो गया होगा, क्योंकि मेरे भी स्टेटमेंट में ऐड हो चुका है। वो आज के इस वीडियो में मैं आपको विद प्रूफ दिखाने वाला हूं। तो उन लोगों से रिक्वेस्ट है जो लोग उस वीडियो में कमेंट कर रहे हैं कि नहीं मिलेगा, आप झूठ बोल रहे हो या फेक वीडियो है वगैरह वगैरह, बहुत सारी चीजें बोल रहे थे ना, तो उनको मैं कहना चाहूंगा आज इस वीडियो को देखो, यहाँ पर मैं प्रूफ भी देने वाला हूँ। और जिन्होंने उस वीडियो को देखने के बाद में ट्रांजेक्शन किया था ना, उनको मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि वो भी जो है हमें अपना प्रूफ शेयर कर दे मेरे टेलीग्राम आईडी पर, जो कि मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा। तो वो सारे प्रूफ भी मैं टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा, तो वहां पर भी ज्वाइन कर लो, टेलीग्राम पर भी, वहां पर भी आज जो है ना बहुत सारे प्रूफ आने वाले हैं। और एक चीज बता दूं, देखो कोई भी ट्रिक जब मैं बनाता हूं ना तो पहले उसको वेरीफाई करता हूं कि हाँ भाई रियल है या नहीं, रियल में ऐसा चीज हो पाएगा या नहीं। तो जब मुझे लगता है कि हाँ ये फायदेमंद है, लोगों के लिए भी फायदा कर सकता है, तभी मैं उस पर वीडियो बनाता हूँ। तो इसीलिए जब कोई इस तरह का कंटेंट देता है तो उस पर सवाल करने से पहले रिजल्ट देखो, फिर उसके बाद में उस पर सवाल किया करो ना। और रिजल्ट मिलने में टाइम लगता है, तो एटलीस्ट कम से कम उसे थोड़ा सा वक्त तो दो ताकि वो आपके सामने साबित कर सके कि हाँ भाई ये सारी चीजें हंड्रेड परसेंट प्रूव्ड है, यानी कैशबैक मिलेगा ही मिलेगा। और जो ट्रिक मैंने बताया था हंड्रेड परसेंट फ्री का, वो वर्क करेगा करेगा। और इसके बाद मैं सेम इसी टाइप के दो तीन और वीडियो बनाने वाला हूं, मतलब अलग अलग एप्लीकेशन का यूज करके, जिसके थ्रू आपको जो कैशबैक वाले credit card होंगे उन पर कैशबैक भी मिलेगा और credit card की लिमिट भी फ्री ऑफ कॉस्ट में ट्रांसफर हो जाएगी। तो वो वीडियो आपसे मिस ना हो, उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए। तो चलिए आज का ये ट्रिक देख लेते हैं कि किस तरह से आप S B I cashback credit card से लिमिट को ट्रांसफर भी कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट में, और आपको पांच परसेंट का कैशबैक भी मिल सकता है। तो लाइव देखने के लिए हम चलते हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन के ऊपर।
सो credit card की लिमिट को बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करने, इसके साथ साथ आप S B I cashback credit card का यूज करेंगे तो आपको पांच परसेंट का कैशबैक कैसे मिल सकता है, कौन से एप्लीकेशन के थ्रू मिल सकता है। तो उस एप्लीकेशन का नाम है F-pay एप्लीकेशन। यहाँ पर आप देख सकते हो ये रहा है एप्लीकेशन, मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। ऐप का जो मेन इंटरफेस है कुछ इस तरह का आपको देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर फर्स्ट आपको अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना होता है। अगर आपने अभी तक इस एप्लीकेशन का यूज नहीं किया है तो रजिस्ट्रेशन करना काफी ज्यादा ईजी है। आप अपना mobile number, email I D, personal detail वगैरह और कुछ प्रोफेशनल डिटेल एंटर करने के बाद अपने कुछ डॉक्यूमेंट सबमिट करेंगे, लाइक पैन कार्ड और आधार कार्ड। आधार कार्ड को आप ओ टी पी के थ्रू वेरीफाई कर लीजिएगा, आपका जो है अकाउंट रेडी हो जाएगा, जो कि अभी के टाइम में इंस्टेंट ही क्रिएट हो रहा है। मतलब कि आधे से एक घंटे में आपका जो प्रोफाइल है रेडी हो जाएगा ट्रांसफर करने के लिए। तो इस तरह का होम पेज आपके सामने भी आ जाएगा। तो पहले आपको यहाँ पर लोड मनी करना है, तभी आप यहाँ से बैलेंस को ट्रांसफर कर पाएंगे। तो लोड मनी करना भी काफी ज्यादा ईजी है, ऐड मनी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले मैं एक चीज आपको बता दूं, देखिए ऐड मनी करने के लिए यहाँ पर चार्जेस लगेगा और सेंड मनी करने के लिए भी चार्जेस लगता है। बट अगर आप थर्सडे के दिन इस ट्रिक को अप्लाई करेंगे तो सेंड मनी करने के लिए आपको कोई भी चार्जेस नहीं लगेगा, क्योंकि एक ऑफर हमेशा इस पर चलते रहता है थर्सडे के दिन। यहाँ पर आप देख सकते हो every Thursday happy hour three P M to nine P M, यानी दोपहर के तीन बजे से लेकर रात के नौ बजे तक आप अपने वॉलेट बैलेंस को फ्री ऑफ कॉस्ट में ट्रांसफर कर सकते हैं। उसके लिए आपको कोई भी चार्जेस नहीं देना है। तो यही कारण है जिस कारण से इस वीडियो में डिले हुआ है, यानी प्रूफ तो मुझे काफी टाइम पहले मिल गया था, तो बीच में अगर मैं वीडियो बनाता और ट्रांसफर करके दिखाता तो आपको एड मनी का भी चार्जेस लग जाता और सेंड मनी करने के लिए भी, यानी बैंक में ट्रांसफर करने के लिए भी चार्जेस लग जाता। तो इसीलिए आज के दिन मैं इसको शूट कर रहा हूं और तीन बजे के बाद मैं बैलेंस को ट्रांसफर करने वाला हूं, जो कि जीरो परसेंट में हो जाएगा। तो चलिए एड मनी पर कितना चार्जेस लगता है वो मैं आपको अभी दिखा देता हूं। एड मनी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहां पर आप अमाउंट एंटर कर देंगे और व्यू चार्जेस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप कौन सा credit card यूज कर रहे हैं उसके हिसाब से आपको चार्जेस भी देखने को मिल जाएंगे। कॉर्पोरेट credit card पर two point three five percent, regular credit card पर one point five percent, platinum credit card पर one point five percent, debit card के ऊपर भी चार्जेस है यहाँ पे। और आज आप यू पी आई के थ्रू भी एड मनी करेंगे ना तब भी आपको zero point two five percent का चार्जेस लगेगा। जब मैंने उस वीडियो को शूट किया था उस टाइम यू पी आई पर चार्जेस फ्री कर दिए गए थे। तो ये सारे चार्जेस है, आप भी इस लिस्ट में देख सकते हो। तो चलो अभी मैं आपको एक लिक्विड मनी करके दिखाता हूँ जो कि S B I cashback credit card का यूज करके करेंगे, ताकि हमें एग्जैक्ट पता लग जाए कि कितना अमाउंट का चार्जेस हमें यहाँ पर लगेगा। सो मैं यहाँ पर हजार टाइप कर देता हूँ एंड कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। अगले पेज में आपको पेमेंट ऑप्शन सेलेक्ट करना है, यानी किसके भी आप लोड मनी करना चाहते हो। तो सबसे पहले आपको यू पी आई का ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर आपको कार्ड्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो आपने डायरेक्टली कार्ड्स यहाँ पर सेलेक्ट नहीं करना है, यहाँ पर सेलेक्ट करना है अपने वॉलेट को। वॉलेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको चार वॉलेट देखने को मिल जाएंगे, free recharge, MobiKwik, Ola money, PhonePe. तो आपने फोन पे वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है और प्रोसीड टू पे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आपको यहाँ पर अपने फोन पे नंबर को वेरीफाई करना पड़ेगा। तो जिस नंबर से आपने फोन पे का अकाउंट बना रखा होगा उसे आप एंटर करके सेंड ओ टी पी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। आपके उसी नंबर पर ओ टी पी आएगा, ओ टी पी को एंटर करके वेरीफाई एंड लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। नेक्स्ट पेज में आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे, पहला है भीम यू पी आई, दूसरा है सेव्ड कार्ड। तो सेव्ड कार्ड वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको ऐड न्यू का ऑप्शन मिल जाएगा, जिसमें आपको वीजा, मास्टर कार्ड, रुपे कार्ड या दूसरे कार्ड भी होंगे, उनके थ्रू भी लोड मनी कर सकते हो। तो हम यहाँ पर अपने कार्ड नंबर को, मंथ, ईयर और सी वी वी एंटर करके पे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। नेक्स्ट पेज में आपको ओ टी पी सबमिट करना है। तो जिस कार्ड का यूज कर रहे हैं, जिसका हम S B I cashback card का यूज कर रहे हैं, तो यहाँ पर ओ टी पी आ चुका है, ओ टी पी को एंटर करके सबमिट करेंगे। बट एक चीज का आपने यहाँ पर ध्यान देना है, यहाँ पर आप देख सकते हो फोन पे प्राइवेट लिमिटेड मेंशन है। अगर आपके सामने ये मेंशन होता है ना तभी आपने ये ट्रांजेक्शन करना है, तभी आपको पांच परसेंट का कैशबैक मिलेगा। अगर यहाँ पर एफ पे प्राइवेट लिमिटेड या फिर एफ पे कम्युनिकेटेड ऐसा करके कुछ मेंशन होगा तो उसके लिए आपको पांच परसेंट का कैशबैक नहीं मिलेगा। मैं यहाँ पर स्क्रीनशॉट भी लगा देता हूं। अगर ये वाला मर्चेंट यहाँ पर शो कर रहा है मर्चेंट नेम में, तो आप ट्रांजेक्शन मत कीजिएगा। बट आपके सामने फोन पे प्राइवेट लिमिटेड मेंशन है तो आप ट्रांजेक्शन कर दीजिए बेधड़क होकर, आपको पांच परसेंट का कैशबैक मिल जाएगा। मैं आपको प्रूफ भी देने वाला हूँ। पहले मैं इस ट्रांजेक्शन को कंप्लीट कर लेता हूँ। सो ये सक्सेसफुली ट्रांजेक्शन कंप्लीट हो चुका है, यानी हजार रुपए जो है हमारे इस वॉलेट में ऑड मनी हो चुके हैं F पे के। अब मैं इस पैसे को यूज़ कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ पर बैक चला जाता हूँ। यहाँ पर भी मैं आपको व्यू बैलेंस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके दिखा देता हूँ। अब मेरे पास ग्यारह सौ तिरपन रुपये हो चुके हैं। अब इस मनी को हम सेंड कर सकते हैं अपने बैंक खाते में। बैंक खाते में सेंड करना बहुत ज़्यादा ईजी है। सेंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और मैंने पहले से ही एक बैंक अकाउंट यहाँ पर लिंक करके रखा हुआ है, इसमें मैं ट्रांसफर कर सकता हूँ या फिर मैं प्लस वाला आइकन पे क्लिक करके नया बैंक अकाउंट भी यहाँ पर ऐड कर सकता हूँ। तो मैं उसी बैंक अकाउंट को सिलेक्ट करूंगा, बट अभी मैं इस ट्रांजेक्शन को नहीं करूंगा। रीजन क्योंकि अभी जो टाइम हो रहा है ना एक बज के बीस मिनट का हो रहा है, तो अभी मैं ट्रांजेक्शन करूंगा तो मुझे पॉइंट फाइव परसेंट का चार्जेस लग जाएगा। लेकिन आज के डेट में ही, यानी आज थर्सडे है, तो थर्सडे को आज मैं तीन बजे के बाद ट्रांजेक्शन करूंगा तो फ्री ऑफ कॉस्ट में हो जाएगा। तो मैं थोड़ा सा वेट क्यों ना कर लूं एक से दो घंटा और उसके बाद मैं ट्रांजेक्शन करूं तो फ्री में ट्रांसफर कर सकता हूं। तो थोड़ा सा मैं वेट कर लूंगा, कोई दिक्कत मुझे नहीं है। तो वो पार्ट मैं थोड़ी देर बाद शूट करूंगा, यानी तीन बजे के बाद शूट कर लूंगा। अभी मैं आपको जो प्रूफ है वो दिखा देता हूँ। सो मैं इसको मिनिमाइज करता हूँ और मैं अपने एस बी आई एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं एस बी आई सर्च कर लेता हूँ। ये रहा मेरा एस बी आई कार्ड। तो S B I card application को मैंने ओपन कर लिया। एस बी आई के मेरे पास तीन कार्ड हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो। पहला कार्ड तो ये होगा, दूसरा कार्ड यहाँ पर स्वाइप करने पर ये आ गया, और तीसरा कार्ड जो है S B I cashback card है। तो आप भी S B I cashback card का यूज करके ये ट्रांजेक्शन कर रहा हूँ, तो इस वाले ऑप्शन को ओपन कीजिएगा, स्क्रॉल डाउन कीजिएगा, तो यहाँ पर देख सकते हो कि मुझे यहाँ पर पचपन रुपीज शो कर रहा है और आफ्टर लास्ट स्टेटमेंट, यानी जो लास्ट स्टेटमेंट है पचपन रुपीज का मुझे यहाँ पर अर्निंग हो चुका है कैशबैक। मैं आपको अपनी ट्रांजेक्शन हिस्ट्री भी दिखाता हूँ कि मैंने कहाँ कहाँ पर ट्रांजेक्शन किया था। ये आप देख सकते हो, चेक के ऊपर ट्रांजेक्शन करने के लिए कोई भी मुझे कैशबैक नहीं मिला है। ये मेरा रिसीव हुआ है मनी। और उससे पहले मैंने पाइस पर ट्रांजेक्शन किया था दस हजार का, तो दस हजार पर अगर देखा जाए तो पांच परसेंट के हिसाब से पांच सौ रुपए की अर्निंग होनी चाहिए, लेकिन हमें पचास रुपए की अर्निंग हुई है, जो कि मैंने फोन पे बेंगलुरु, ये आप देख सकते हो फोन पे बेंगलुरु वाले मर्चेंट पर ट्रांजेक्शन किया था हजार रुपए का पंद्रह अगस्त को। उसके लिए मुझे यहाँ पर पचास का जो कैशबैक है वो मिल चुका है। तो ये एक वेरीफाइड ट्रिक है जो अभी मैंने आपको दिखाया, इसके थ्रू आपको पांच परसेंट का कैशबैक मिलेगा ही मिलेगा। तो जो लोग भी उस वीडियो को देखकर ट्रांजेक्शन किए थे, आप भी अपना स्टेटमेंट इस तरह से देख सकते हो और कैशबैक देख सकते हो, आपको भी मिल चुका होगा। तो आपको फुली पांच परसेंट का प्रॉफिट तो नहीं हो जाता है क्योंकि इसके लिए चार्जेस भी लगा होगा। मैं आपको अभी ट्रांजेक्शन हिस्ट्री में जाकर दिखा भी देता हूँ कि चार्जेस हमें कितना लगा है। यहाँ पर आप देख सकते हो हजार रुपए का जो ट्रांजेक्शन है शो हो रहा है, इस पर मैं टैप करूंगा तो यहाँ पर कंप्लीट डिटेल देखने को मिल जाती है। देख सकते हो अमाउंट हजार रुपए और पच्चीस रुपए का चार्जेस लगा है, यानी टू पॉइंट फाइव परसेंट का चार्जेस लग रहा है। पांच परसेंट का आपको कैशबैक मिलेगा, सॉलिड आपको ढाई परसेंट का प्रॉफिट हो गया और फ्री ऑफ कॉस्ट में आपके credit card की लिमिट को ट्रांसफर हो जाएगा यदि आप आज के डेट में ट्रांजेक्शन करते हैं तो। बाकी दूसरे दिन भी आप कर सकते हो, तो उसमें आपको तीन परसेंट का चार्जेस लग जाएगा क्योंकि ढाई परसेंट आपको एड मनी करने का और पॉइंट फाइव जीरो परसेंट आपको सेंड मनी करने का, यानी तीन परसेंट का आपको टोटल चार्ज लग जाएगा। तो आपको दो परसेंट का प्रॉफिट हो जाएगा और credit card की लिमिट को फ्री ऑफ कॉस्ट में ट्रांसफर भी कर पाओगे। तो आप देख लो अपने हिसाब से जिस भी डेट को आपको करना है आप कर सकते हो। मैं इस पैसे को अभी नहीं, एक दो घंटे बाद में ट्रांसफर करने वाला हूं ताकि जो मेरा चार्जेस है पॉइंट फाइव परसेंट का जो लगने वाला है वो रिड्यूस हो जाए, वो ना लगे। सो तीन बज के बीस मिनट हो चुके हैं। अब हम अपने जो है एफ पे वॉलेट के मनी को ट्रांसफर कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट में। तो चलिए मैं करके दिखाता हूं आपको।
तो मैं अपने F-pay अकाउंट को ओपन कर लूंगा। तो ये हमारा अकाउंट ओपन हो चुका है। यहाँ पर सेंड मनी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और जो बैंक अकाउंट मैंने ऐड किया हुआ है उसी को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। I am P S वाले ऑप्शन पे ही क्लिक करूंगा। यहाँ पर अमाउंट एंटर करेंगे और सेंड पेमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। और एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, देखिए आप फर्स्ट टाइम इस प्रोसेस को करेंगे ना तो एक हजार दस रुपये का लोड मनी कीजिएगा, क्योंकि दस रुपये जो है आप यहाँ से ट्रांसफर नहीं कर सकते हैं, वो वॉलेट मेंटेनेंस वगैरह का होता है। तो दस रुपये छोड़कर बाकी का अमाउंट जो है आप ट्रांसफर कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर आपको ग्यारह सौ चालीस रुपये ट्रांसफर करके दिखाने वाला हूँ, क्योंकि कुछ मेरे पास रिवॉर्ड भी पहले के पड़े हुए थे तो उसको भी मैं यूज कर लेता हूँ। हजार रुपये तो आपके सामने मैंने ऐड किए और दस रुपये आपके जो इस वॉलेट में मेंटेन होना चाहिए, बाकी का अमाउंट आप ट्रांसफर कर सकते हो। तो ग्यारह सौ चालीस रुपये ट्रांसफर करने के बावजूद भी दस रुपये का बैलेंस मेरे इस वॉलेट में रह जाएगा, तो मैं इतना ट्रांसफर कर सकता हूँ। तो मैंने ये टाइप कर दिया और इस पर टिक कर देता हूँ और सेंड मनी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूं। देख सकते हो यहाँ पर आपको जीरो पॉइंट वन का चार्जेस दिखा रहा है, तो ये चार्जेस कुछ भी नहीं है, ऐसे ही शो कर रहा है। अब मैं यहाँ डायरेक्टली ट्रांसफर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूं और जो मेरा सिक्योरिटी पिन है वो मैं एंटर कर देता हूं। तो ये सिक्योरिटी पिन आपको उस टाइम मिल जाता है जब आप यहाँ पर अकाउंट क्रिएट करते हैं। उसी टाइम आपको जो आपका यूजर I D होगा और जो आपका पासवर्ड होगा वो मिलेगा और ये साथ में साथ सिक्योरिटी पिन भी मिल जाता है। तो मैंने तो उसे नोट डाउन कर रखा है, आप भी अपना नोट डाउन कर लीजिएगा। अगर नोट डाउन नहीं करते हैं किसी कारण से तो फॉरवर्ड पिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप नया पिन भी सेट कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो मुझे याद है, मैं उसे एंटर करके पे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। सो आप देख सकते हो ट्रांजेक्शन जो है सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। ग्यारह सौ चालीस रुपए जो है हमारे अकाउंट में क्रेडिट हो चुके हैं, हमारे H D F C bank की तरफ से मैसेज भी रिसीव हो चुका है। तो आप भी इस तरह से फ्री ऑफ कॉस्ट में अपनी credit card की लिमिट को ट्रांसफर कर सकते हैं। एस बी आई कार्ड का यूज करेंगे तो आपको सॉलिड ढाई परसेंट का प्रॉफिट हो जाएगा। वैसे तो आपको पांच परसेंट का कैशबैक मिलता है, लेकिन यहाँ पर जो चार्जेस है ढाई परसेंट का लग रहा है, तो इस हिसाब से देखा जाए तो ढाई परसेंट का प्रॉफिट और फ्री ऑफ कॉस्ट में credit card की लिमिट बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो गई। तो आप भी credit card की लिमिट को ट्रांसफर करना चाहते हैं विद कैशबैक तो इस ट्रिक का यूज कर सकते हैं। तो आपके पास में S B I cashback credit card है तो वेल एंड गुड, नहीं है तो आप इसे अभी अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि अभी इसका अभी अप्रूवल काफी ज्यादा मिल रहा है। इसके अलावा और कौन कौन से बैंक के credit card ज्यादातर अप्रूव हो रहे हैं उसकी डिटेल वीडियो हमने अपने चैनल पर अपलोड कर दी है। वीडियो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, इस पर क्लिक करके आप इस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए और दोस्तों को बताना चाहते हो तो वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। मैं आपसे मिलता हूँ न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।